पूरा मामला क्या था और कब का था पांच जून की बात है पांच जून दो हजार तेज को क्या हुआ था अचानक से कॉल आया हुआ से कि अपनी बेटी खुले जाओ इसका ब्लड डूलनी कर रहा है तो हम लोग गए जब देखे तो उनके घर में मिट्टी हो गई थी बगल मे हम चुपचाप से लेके चले आए पिर उसके बाद थाना गए हुए कह रहे हैं पुलीस वाले बोले जाइए जो करना है हम लोग करेंगे आप अराम से घर में बैटी है अच्छा तो हम लोग चले सर पंद्रह वीज दिन हो रहा हमारी कोई सुनवाई नहीं हो रही हमको इंस के साथ रात में जगड़ा हुआ था इसका पती इसके मारने की कोशिज की अफसास मिल सब तो जांसे मानने की थंकी भी कोशिज भी कि हैं इसलिए लोग बगल वाले पड़ोशी लोग सब ख़बर दी हैं तो यहां से रात कि मम्हीं लोग पापा सब बागे गये तो लेके आ कौन से थाने में पूरा मुप्ति नहीं करें यहां जाओ वहां जाओ बस इधर उधर भटकाती है बस जितना पैसा यहां लगाओ वहां लगाओ बस और सुनाई कुछ नहीं कुछ नहीं वास्ता नमस्कार दोस्तों स्वागत आप सब का दर्सक निव 24 में बता दे कि आज हम प्रयागराज में उपस्तित और प्रयागराज के पूरा मुप्ति थाना अंतर गत एक ऐसा मामला प्रकास में आया है कि अभी सुन्ते ही आपके होश उड़ जाएंगे पता दे इस तरह कि तमाम घटनाय प्रकास में आती रहती है जिसमें कभी ऐसा भी देखा जाता है कि प्रसासल के द्वारा ठोस कारवाही ना होने के बाद दहेज लोभियों की जो प्रतिभाय होती है वो और ज्यादा बर्ति दिखाई देती हैं आए दिन ऐसे मामले आते हैं कि तमाम बहिन बेटिया दहेज की बली चड़ जाती है ऐसे में बता दे कि यह जो पीड़ता हमारे सामने दिख रही जो बैटी हमारे सामने दिख रही है अभी इसको दिखाने का काम करेंगे आप देखेंगे कि दहेज के लिए इसके पति द्वारा किस तरह से बीते पांच जून द पूरा हाल है और ठाना की बात करें तो ठाना की चोखट लंगते लंगते ये लोग ठक गए हैं और अभी तक इन लोगों को नया नहीं मिला है दोसियों को ऊपर किसी भी तरह की कोई ठोस कारवाई होती नहीं दिख रही है दर-दर की ठोकरी खा रहा है यह पीडित परिवार अब देखेंगे कि मरते मरते बची इस पिडिता के सास और इसके पती के द्वारा इसकी गला रेत कर हत्या करने की कोशिश की जाती है आनन फानन में बिटिया के द्वारा बचाओं के तमाम प्रयास किये जाते हैं जिससे इसकी जान तो बच जाती है उसके बाद जैसे यह सहारा लेती है थाने में इंसियार दर्ज किया जाता है लेकिन कोई संतोज जनक कारवाही ना होने के बाद आज पीडित परिवार भी लख रहा है दर दर की ठोकरे खाने को मजबूर है तो अभी आईए इंसे हम बात चीत करते हैं जानने का प्रयाज करते कि दरसल पूरा मामल करें ज्यादा गर्दन नहीं उठाइएगा तोड़ा सा फोकस करें आप देख सकते हैं किस तरह से इस बिटिया की निर्मम हत्या करने की कोशिस की गई है इसके पती के द्वारा और इसके सास के द्वारा आए दिन ऐसे समाज में मामले आते रहते जहां पर तमाम बिटिया जो हैं वो दहेज लोभियों की बली चड़ जाती है ऐसे में कि यह पीड़ता है इसका आप देख पाएंगे कि चागू से इसका गला बीते पांच जून दोहजार तेस को इसका गला रेद कर इसकी हत्या करने की कोशिस की गई थी तो यह पीड़ता है हमारे साथ आप देख हैं इसके गले में चोट है काफी गंबीर चोट है तो बीटी अब और पीरता नहीं दरसल प proprioamen जेका है कि आपठाया उऊंद करते हैं क्या नम आपका संती रिए कौन है आपकी यांनि आपकी पहन किया हुआ था पूरा मामला क्या था और कब का था पांच जून की बात है पांच जून दो हजार देश को क्या हुआ था चारी अचानक से कॉल आया हुआ से कि अपनी बेटी खुले जाओ इसका ब्लडर निकर रहा है तो हम लों गए जब देखे तो उनके घर में मिट्टी हो तो सुना आप लोगों ने बताया बताया जा रहा है कि एक दिन की बात है नहीं कि पांच जुन दो हजार तेश की बात है जब इस लड़की के परजनों के पास इनके ससुरार वालों को द्वारा फोन आता है फोन करिया बताया जाता है कि आपके बेटी के गले से काफी ब्लेडिंग हो रही है तो आकर अपनी बेटी को आप ले जाए उसके बाद जैसे ही प अब माद ने मांद देखनाने को मिलते जहां पर दहेज की बली चड़ जाती है कि अजुन वे पेस्ट जाने रहा है। था जाने नहीं नहीं पूल बुढ़ा है। करते क्या हैं आप लोग काम करते हैं जारू पहुंचे करके खाते के राय से रहते हैं कौन से समाज से आते हैं बालमीग समाज तो यह पांच जून की घटना है आपकी बेटी की गला रेत कर हत्या करने कोशिश की गई थी कुछ बात थी या फिर किस लिए आरे की बोल रहे हैं कि जाए अपनी ममी सपाइसों से लई किया हमको मेरे पास नहीं का गदेलन के खावाई कि तुम्हें बार बार देई के लिए आए यह निकि दहेज का मामला है दहेज मांगा जा रहा था तो यह आप सुन पारें यह पीड़ता की माता है और पीड़ता की म कि इस प्रकरण में जो मुकदमा इन पर जो है दर्ज किया गया है वह 498 323 और दहेज प्रतिसेद अधनियम 1961 के ताहत धारा तीन लगाई गया है यहां पर 303 307 नहीं लगाया गया है चुकि 307 लगना था क्योंकि पीड़ता की जिस तरह से गला रेद कर हत्या करने की की गई थी ऐसे मामले में 307 लगना चाहिए और साथ ही दोसियों के प्रदिकरी से करी कानूनी कारवाई होनी चाहिए ताकि फिर समाज में कोई बहन और बेटी दहेज की बली ना चड़ें तो यहां पर तो सबसे पहले आप प्रसासनी कारवाई देख लिजें कि प्रसासन क कि उसमें से गायब कर दिया गया क्योंकि पीड़ता की जान लेने की कोशिश की गई धारदार अतियर से गला रेत कर इसको जान से मारने की कोशिश की गई थी तो इस पर 307 लगना चाहिए 307 क्यों नहीं लगाया गया और दूसरी बात पांच जून 2023 की घटना है और घटना फायदा साइद ठया चाहिए परवरी सन 2018 मंगला वार को इस बेटी की साधी होता क्या है दह juvenile इस बेटिकी जान लेनी की कोशिश की जाती है इसके पती के दौरा और उसके सास के दौरा इस पीडता को मुझाए का तो क्या हुआ है यह लड़की कोशी की क्यों mine दहेज के लिए इसलिए लोग बगल वाले पड़ोसी लोग सब खाबर दी हैं तो यहां से रात को पापा सब भागे गए तो लेके आए काँ से ठाने में पूरा मुप्ति हाँ वहां गाए रहां तो वहां को पुलिस नाट नाट कर भागा दी कुछ सुना यह नहीं करें यह जो वहाँ बस इधर उधर भटकाती है बस यतना पैसा यहाँ लगाओ लगाओ बैस सुनाइब आप लियुक्तार यह कि दहीड के लिए आपकी जान लेने की कोशिश किक लिए तो क्या प्रतार सासन से क्या कहना चाहिएं किस तरह की नया की वहार लागाना चाहिएंगे आ कि इसमें ठोच कारवाही होनी चाहिए ताकि कोई दूसरी बैटी जो है इस तरह से दहेज की बली ना चड़े ना हो यही कारण तो नहीं कि प्रसासर के दोरा उचीत नहीं ना मिलने की वज़ा से दहेज के जो लो भी है वह आए दिन इस तरह की घटना को अंजाम देते हैं कि समाज में और ऐसे ना हो पाई किसी के साथ जो हमारे साथ हुआ कितने टाके लगे हैं बेटी की गरदन में बता दे कि इस विटिया के गरदन में तीन टाके लगाए गया है और जिस तरह से गला रेता गया है तो आप देख पा रहे होंगे एक बाद तुना कामरामाइन से कहूंगा थोड़ा सब फास में आकर दिखाएं या आप देख पाएंगे कि टांके अभी भी लगे हैं टांके कटे नहीं हैं और इसके पती के द्वारा इसके सास के द्वारा सि इधर भी इनको ऐसा लगता है कि यहां से हमें नयाय मिल पाएगा वहीं जाकर उसी चौखट के सहारे में यह पहुंच जाती हैं और उसी चौखट का दरवाजा जाकर यह खट खटाती हैं तो आप देख पा रहे हैं किस तरह से एक पीडित परिवार जिनकों की दहेज के ल लोभी हैं वो इस तरह की घरनाओं को अंजाम देते रहते हैं तो आसा करता हूं कि ऐसे मामले को लेकर जो प्रसासन है वो काफी चैतान होगा और इसमें ठोश कार वाही करेगा कि कोई दुबारा दहज का लोभी इस तरह की घरनाओ ना देने पाए तो ऐसी खबर में आपक तके लिए नमस्तों